आज मैं आपको different types के stainless steel के काफी unique products दिखाऊंगी जो कि आपको बहुत ही अच्छा लगने वाला है I hope so first product मैं दिखाना चाहूंगी आपको यह pickle set है इसका जो base है यह wood का है इसके three bowl है different types के आप pickles रख सकते हो three varieties के and यह आप dining table पे जब रखते हो तो काफी खुशूरत लगता है see how beautiful these are next product जो है हमारा यह box यह box जो है gift purpose के लिए भी है यह आप फिर इसको center table पे यह dining table पर रख सकते हो और अगर किसी को gift देते हो तो इसके अंदर आप four partition बना हुआ है तो dry fruits यह toffies यह सब gift कर सकते हो और इसकी ऊपर काफी खुबसूरत जो है flower बना हुआ है इचिंग किया गया है and it is very heavy next product की और हम आते हैं यह ice cream जो है स्कूप सेट है दो के सेट में आते हैं और आप देख सकते हैं कि यह इसके globe shaped का है half globe shaped काफी beautiful है ग्लेज देखिए और इसका spoon आप देखिए वेरी unique and trendy वन बिल्कुल डिफरेंट है आप देख सकते हूं निक्स्ट जो product मैं आपको दिखाऊंगी वह भी ice cream या dessert या custard के लिए है यह भी आप देख सकते हैं इसका spoon जो है काफी trendy है एंड इसको आप दोनों साइड से यूज कर सकते हैं और बोल में दिखाती हूं यह जो है कॉनिकल शेप है और इसके बाहर में उभार बना हुआ है बट इंसाइड जो है एकदम स्मूथ है वेरी ब्यूटिफुल एंड वेरी ट्रेंडी अब हम आजाते हैं हमारे नेक्स्ट प्रोड़क्ट की ओ यह जो है सॉल्ट एंड पेपर स्टैंड है इसमें जो कार्व किया गया है वो भी दो डिफ्रेंट साइड में है अपन डाउन करके और यह जो है आप देख सकते हैं यहां से इसमें सॉल्ट पूर करने का है और यहां से डस्ट करने का है इसका श्रेव देखिए काफी यूनीक है यूनीक निक्स्ट प्रोड़क्ट की ओर हम आते हैं यह जो है ग्लास एंड जग का है सेट है यह ग्लास देखिए काफी इसमें वाटर आ जाता है बिक साइज है एंड जग दिस वेरी ट्रेंडी वन वेरी गुड लोकिंग आप इसका हैंडल देखिए एंड फिनिशिंग तो सारे प्रोड़क्ट का काफी ही कुप सुरत है सिल्वर फिनिश यह चार ग्लास एंड एक जग के सेट में आते हैं एप्रॉक्सिमेट्टी 3500 ऐसा इसका रेंज है निक्स्ट हम आते हैं इस तरह के बोल की ओर यह दो का सेट है और यह फ्रावर से संप्रावर से इसका इंस्पिरेशन है आप देखिए संप्रावर की तरह दिख रहा है अंदर में उसके जो सीट्स की तरह बनाया गया है दो का सेट है एंड वेरी गुड लोकिंग अगें आप किसी को गिफ्ट दे सकते हैं इसमें ड्रैफरूट्स वगरा डाल करके दिवाली के समय एंड नेक्स्ट जो हम आते हैं यह ग्लास है चार का सेट है काफ सेम टाइप है उपर से नीचे एक जास आई बिलकुल यह चार का सेट है एंड वेरी गुड लोकिंग ट्रेंडी एंड यूनीक नेक्स्ट हम आ जाते हैं यह प्रोड़क्ट तो आपने देखा ही होगा आजकल काफी फैशन में भी है आप इसमें राइस बिर्यानी सबजी ब करते हैं यह इस तरह का लीड है इसमें खासियत इस प्रोड़क्ट में है इस बेरी यूनीक वन पहली मैं इसका बेस दिखाती हूं बेस का शेप भी डिफरेंट है और यह जो है आप इंडक्शन ओवन में भी इसको बठा सकते हैं और इसका आप हैंडल देखिए बेरी यू यूनीक सी इस वन निक्स्ट हम आज आते हैं मश्रूम प्लेट की ओर यह जो मश्रूम प्लेट है यह काफी ट्रेंडी है इसका आप शेप देखे साइड में बिलकुल सरकल नहीं है ओपर नीचे है और यह जो साइड में जो रीज भी बनावा है काफी डिफ्रेंट है इसमें आप फर भी रख सकते हो डेली बेसिस पर या फिर अगर घर में कोई आते हैं गेस तो इसमें कुछ सर्फ भी कर सकते हो जिस्तर से चाहो आप इसको यूज कर सकते हो नेक्स्ट हम आ जाते हैं टी सेट की ओर यह जो टी सेट है कैटली लिकर के लिए कैटली लिकर के लिए और यह जो है हमारा मिल्क और इस वन फॉर शुगर और इसका मैं आपको स्पून दिखाती हूं सी हाओ डिफेंट इस एंड इसका आप जब प्रे देखेंगे वह भी स्टेनलिस स्टील का है एंड आप एक चीज देखेंगे इसमें काफी डिजाइन बिल्कुल साइड में आप देख सकते हैं पॉर्णर में बिल्कुल डिफेंट टाइप का है वेरी गुट अन बेरी प्रेक्स्ट हमा जाते हैं यह टिशू होल्डर है टिशू होल्डर इसका जो बेस है अगें वह बुड़न का है और लीड जो आप देख रहे हैं इसका काफी खुबसूरत जो है इसमें कार्विंग किया गया फ्लावर बनाया है और यह जो है उसके साथ में फोर पार्टिश जिसमें आप इसमें ड्राइब फूर्स पी रख सकते हैं और यह फ्लावर देखिए और यह करीबन आपको 5000 में आप एमाजन से भी खरीच सकते हैं अगर आपको पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट भी कीजिए ताकि मैं और कुछ बहतर चीज दिखा सकूं आपको देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया ओके टाटा बाबाई